नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम आपसे बात करने वाले हैं crypto करेंसी की जो मार्केट सिचुएशन चल रही है आज की तारीख में उसके बारे में। कई सारी और वीडियोस थी उन्हें वो मैंने रोक दिया। मुझे लगा कि आज की तारीख में आपको मार्केट के बारे में अपडेट देना ज़रूरी है, बाकी सारा जो ज्ञान है वो सब तो हम लोग धीरे धीरे लेते ही रहेंगे। तो मार्केट के बारे में जो अपडेट है वो ये कि हर तरफ से जो न्यूज़ आ रही है वो बैड है, हर तरफ से जो खबर आ रही है वो यही आ रही है कि आ, यहाँ पर माइनिंग जो थी वो बंद हो रही है, यहाँ पर जो crypto के कानून थे वो सख्त हो रहे हैं। तो इस तरीके की न्यूज़ आज की तारीख में चारों तरफ से कलेक्ट की जा रही है। जो बिटकॉइन को डाउन करना चाहते हैं वो कलेक्ट कर रहे हैं। तो इस तरीके की न्यूज़ को और हवा दी जाती है कि और और हो और हो और जनता पैनिक हो और सेल कर दे, और सेल कर दे तो क्या हो, प्राइस डाउन हो, और डाउन होगा तो क्या होगा, जिनको ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में ख़रीदना है वो डाउन पे ख़रीद लेंगे अपना मस्त। तो अभी यहाँ पर इस सिचुएशन में क्या करना है, जब चारों तरफ से जब हर इन्फ्लुएंसर आज की तारीख में वीडियोस ये बना रहा है कि बिटकॉइन पच्चीस हज़ार में जा सकता है या बिटकॉइन और ज़्यादा डाउन जा सकता है या बिटकॉइन तो बिल्कुल जाने ही वाला है, तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको करना ये है कि जो आपके पास Portfolio बना हुआ है, जो भी आपने Portfolio अपना हिसाब से बनाया है, अगर उसमें बिटकॉइन है तो उसको नज़रअंदाज कीजिए, उसके साथ कुछ नहीं करना है, पड़ा रहने दीजिए। अगर आपके पास इथेरियम है तो उसको भी पड़ा रहने दीजिए। या मैं अपने ऊपर एग्जांपल ले लेता हूँ, आपको इससे अंदाज़ा लगेगा क्या करना है। जैसे मेरा जो Portfolio, उसके बारे में यहाँ वीडियो है, उसमें मैंने बताया था मेरे Portfolio में कौन-कौन सी कॉइन है। तो मेरे पास जो बिटकॉइन है उसको मैं कुछ नहीं छूऊंगा, ना सेल करूँगा, ना Stop Loss लगाऊंगा। इथेरियम है उसको भी पड़ा रहने देंगे, उस पर भी नहीं Stop Loss लगाएंगे, ना ही सेल करेंगे। उसके बाद अब जो नीचे की कॉइन है, उसके बाद मैंने बताया था मेरे पास ट्वेंटी परसेंट बी एन बी है। तो बी एन बी का क्योंकि अभी एक इवेंट आने वाला है, बी एन बी का चार साल पूरे होने वाला है, कॉइन बर्न भी आने वाला है, तो वो सारी चीज़ें जो कॉइन बर्न के बारे में काफ़ी ज़्यादा हाइप मची हुई कि coin burn, coin burn, coin burn कब होगा। तो कॉइन बर्न जो भी होगा वो जो उसके मैंने बताया था आपको, जो इनके सी ई ओ हैं वो सुपर स्मार्ट हैं, वो तब करेंगे जब मार्केट अप ट्रेंड में होगी। डाउन ट्रेंड में करके कोई फ़ायदा नहीं है, वो वो मतलब करना ना करना बराबर है। वो बर्न इसलिए किया जाता है कि प्राइस कुछ स्टेबल हो, कुछ ऊपर जाए। तो यहाँ पर जब ऑलरेडी प्राइस डाउन ट्रेंड की तरफ है तो अभी कुछ ऐसा नहीं होने वाला है। बर्न अगर होगा भी तो बहुत मुश्किल ही है इस महीने हो, नहीं तो पोस्टपोन कर दिया जाएगा। बिल्कुल ईजी है, कोई ऐसा बड़ा काम नहीं है, होगा लेकिन पोस्टपोन होकर आराम से होगा। और तो यहाँ पर मुझे, मैं जो अपने साथ स्ट्रेटजी में चेंज करने वाला हूँ वो ये कि बिटकॉइन इथेरियम को नहीं छूऊंगा, ना ही सेल करूँगा, ना ही Stop Loss लगाऊंगा। लेकिन उसके बाद जो मेरे पास बी एन बी ट्वेंटी परसेंट पड़ा है मेरे Portfolio का, उसमें सिर्फ Stop Loss लगाएंगे। Stop Loss कहाँ पर लगाएंगे? दो सौ पचासी पर। वो इसलिए क्योंकि अभी बिटकॉइन दो सौ और सॉरी 310, 315, 320 के आसपास चल रहा है, क्योंकि इवेंट आने वाला है तो हो सकता है ये ऊपर जाए, क्योंकि बर्न आने वाला है हो सकता है ऊपर जाए। तो हमने जो Stop Loss लगाया है वो 285 पे लगाया है, वो इसलिए कि अगर मार्केट एकदम से धड़ाम से गिरने लगे तो एक बार हमारा Stop Loss हिट हो और वो सेल हो जाए, ताकि और ज़्यादा डाउन में जैसे ही जाए तो हम धीरे धीरे ख़रीदना शुरू करें। तो यहाँ पर कुछ चेंजेस जो करना है वो ये Stop Loss लगाना है, सेल नहीं करना है, घबराना नहीं है, मार्केट कहीं और नहीं जाने वाली। ये सिर्फ एक न्यूज़ ऐसी फैलाई जा रही है कि एक बार मार्केट डंप में जाए, एक बार मार्केट डाउन में जाए, तो जब ये डाउन में जाएगी उसके बाद लोग काफ़ी लोग ख़रीदेंगे और ख़रीद कर फिर वहीं पहुंचा देंगे जहां पर से आप देख कर आए हैं। क्योंकि मैं मानता हूं दो तीन महीने पहले जो अभी मार्केट हाई पर थी वहीं पर वापस जानी है, बिल्कुल जानी है, कहीं पर लिख कर रख लीजिए, मेरी ये वीडियो ध्यान में रखिए। तो मार्केट तो ऊपर जानी है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आप सोच रहे हैं जो कि बिटकॉइन और इथीरियम को जो भी खरीदते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदते हैं, कोई ट्रेडिंग के लिए नहीं खरीदता है, तो उनको बिल्कुल पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। और पैनिक तो किसी को भी करने की ज़रूरत नहीं, बस यहीं पर यह है कि जो आपके पास और कॉइन है, जो अल्ट कॉइन है अदर, उसमें सिर्फ Stop Loss लगा देंगे तो बेहतर होगा। अगर मार्केट डाउन होने लगी तो आपका नुकसान होने से बचेगा और नीचे डाउन में जाके खरीद सकते हैं। ये सब भी तब करना है जब आपको लगे कि आप एक्सपर्ट हैं और अच्छे से आप कर सकते हैं, तभी करना है, नहीं तो इग्नोर कीजिए। जहाँ पर इतना नुकसान वहाँ थोड़ा और नुकसान, क्योंकि Stop Loss लगाना ईजी नहीं है। Stop Loss लगाते लगाते भी कई बार अगर आप Stop Loss अच्छे से नहीं प्रैक्टिस है तो उसी समय सेल हो जाता है। तो इसके लिए Stop Loss के लिए यहाँ पर एक वीडियो उसको देखिएगा, अगर आप कर लेते हैं तो करिए, नहीं लगा लेते हैं तो Stop Loss की वीडियो देखिए। हमको यहाँ पर अपने चैनल का प्रचार नहीं कर रहे हैं इस बुरे समय में, सिर्फ हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ये सारे चीज़ें crypto करेंसी है ही बिल्कुल टेढ़ी खीर। तो अगर इससे आपको जीतना है, निकलना है, तो थोड़ा सा पेशेंस, थोड़ा सा हिम्मत ज़रूरी है। और कभी भी कोई सिचुएशन डाउन होती है, सपोज़ crypto करेंसी डाउन होने लगी है, तो यहाँ पर आपको तुरंत अपना प्रोस्पेक्टस चेंज करना है कि मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकता हूँ। आप एनी टाइम रेडी रहिए कि हम लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, तो बस आपको कोई यहाँ पर हरा नहीं सकता है। ये जितनी भी न्यूज़ है, ये जितनी भी सारी जो भी सब फंड आ रहा है चारों तरफ से, ये आपसे एक सेकंड में हार जाएगा जिस दिन आप ये डिसाइड कर ले कि मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूँगा, बस सारी कहानी ख़त्म। तो यहाँ पर हम अगर Stop Loss के बारे में जा रहे हैं तो Stop Loss को हम अच्छे से जानते हैं कि कौन-कौन से कॉइन पर हम Stop Loss लगाएंगे। हर कॉइन में Stop Loss नहीं लगाने वाला होता है। जैसे डॉज की अगर बात करें, डॉज आज की तारीख में जलकर राख हो चुका है, मतलब उसमें ज़्यादा पोटेंशियल, मतलब मेरा मतलब ये है कि सपोज़ मैंने उसको पचास रुपये में ख़रीदा था, तो अगर आज की तारीख में वो काफ़ी ज़्यादा डाउन है, मतलब आधे से भी आधा हो चुका है, तो उसको सेल करके मुझे मिलेगा क्या? तो ऐसे इस तरीके के कॉइन को इसी एग्जांपल दिया है डॉज कम्युनिटी, प्लीज़ उसको आ, दिल पे मत लें। तो यहाँ पर सिर्फ डॉज से एग्जांपल लिया है कि ऐसे कॉइन जो आधे से भी आधे हो चुके हैं उनमें Stop Loss मत यूज़ करिएगा।
वो कॉइन जो लगे कि अभी भी कुछ हरे भरे हैं, जैसे कोई कॉइन हमने पचास रुपये पे ख़रीदा था तो अभी वो करीबन तीस से पच्चीस के बीच में चल रहा है, तो वहाँ पर Stop Loss इसलिए लगाना है कि वापस जाके हम उसको सत्रह या बीस पे ख़रीदें। तो अगर इन सब का जोखिम आप लेना चाहते हैं तो इसमें आगे बढ़िए, नहीं तो इग्नोर कीजिए, सब बराबर है, वो सब फ़ायदे की तरफ आने वाले टाइम में जाएगा ही जाएगा। तो दोस्तों ये थी वीडियो मार्केट अपडेट के बारे में, कुछ अलग अंदाज में कि मतलब मुझे लगा कि ये सारी अपडेट आप तक पहुंचनी चाहिए और कहीं से भी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल जो भी इवेंट आने वाले हैं वो अगर उनसे आपको ये लग रहा है कि मार्केट में बड़ा मूवमेंट आएगा तो ऐसा नहीं, आप सामने हैं, हम भी यही हैं, सब हम लोग मिलकर देख लेंगे कि क्या उसमें बड़ा मूवमेंट आने वाला है। तो कोई भी घबराने वाली ज़रूरत नहीं है, अलर्ट रहिए, सतर्क रहिए, Stop Loss यूज़ करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.